हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vodafone Idea के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों Vodafone Idea के स्टॉक में कल के दिन 20% से भी ज़्यादा की गिरावट देखी गई, लेकिन दोस्तों आज स्टॉक ने एक बाउंस बैक दिखाया है, लगभग 10% का तेजी दिखाया है स्टॉक ने इंट्राडे के अंदर। क्या फिर दोस्तों स्टॉक पंद्रह रुपए के लेवल छूने वाला है? जानेंगे सब कुछ इस छोटे से वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों Vodafone Idea से रिलेटेड कुछ खबर है, उन पर चर्चा कर लेते हैं। Centre wants no role in Vodafone Idea. दोस्तों आ-, आपने सुना ही होगा कि Vodafone Idea के अंदर हिस्सेदारी गवर्नमेंट की लगभग 35% की होने वाली है। तो दोस्तों ये लोगों का आप कहना है कि centre wants no role in Vodafone Idea operations. ये कुछ खबर है। M, M D Ravindra Takkar rules out government take over of Vodafone Idea. और दोस्तों कुछ खबरें हैं, Vodafone Idea CEO says government won't take over operations. Government इसमें कुछ आप कह सकते कि, आ, गवर्नमेंट की स्टेक 35% की हो गई है, लेकिन गवर्नमेंट कुछ नहीं करेगा Vodafone Idea के रिलेटेड। ये खबर निकल कर आई है, government not inter, inter, interested in supervising Vodafone Idea. दोस्तों क्योंकि, आ, गवर्नमेंट की स्टेक सबसे ज़्यादा हो गई है, गवर्नमेंट ने ऐसा बयान दिया है कि Vodafone Idea कुछ नहीं करेगा, Vodafone Idea के जो ऑपरेटर्स है वही Vodafone Idea को चलाएंगे, गवर्नमेंट का सुपरवाइज नहीं करेगा। क्योंकि दोस्तों Vodafone Idea की स्टेक आप देख सकते हैं कि गवर्नमेंट के पास 35.8% की हो गई है। आज का ओपन देखें दोस्तों तो आज गैप अप ओपनिंग थी, लगभग 40 पैसे ऊपर ओपन हुआ स्टॉक, लगभग साढ़े तेरह रुपए का हाई लगाया है स्टॉक ने और लो बारह रुपए का। दोस्तों काफी अच्छी तेजी Vodafone Idea के स्टॉक में आज के दिन देखी गई। आप देख सकते हैं एक्टिव बाय वॉल्यूम में नंबर 1 पर स्टॉक ट्रेड कर रहा था, लगभग एक रुपए की तेजी Vodafone Idea के स्टॉक में देखी गई कल की भारी गिरावट के बाद। कल दोस्तों लगभग 20% की गिरावट थी और आज 10% की तेजी Vodafone Idea के स्टॉक में देखी गई है। आज के दिन कुल मिला के 850 मेजर डील देखी गई है। स्टॉक ने अंडर परफॉर्मेंस दिया है, लगभग 23% नीचे कामकाज करा है दोस्तों 52 वीक हाई से स्टॉक। आप देख सकते हैं डेली रेटिंग में स्टॉक बियरिश पैटर्न दिखा रहा है, टू बाय फोर सेल और टेक्निकल इंडिकेटर्स में one by five sell, M A crossovers में टू बाय वन सेल ये दिखा रहा है। आप देख सकते हैं। अब रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो तेरह रुपये तेरह पैसे पहला रेजिस्टेंस, चौदह रुपये चालीस पैसे दूसरा रेजिस्टेंस और तीसरा रेजिस्टेंस पंद्रह रुपये तैंतीस, तैंतीस पैसे। स्टॉप लॉस की बात करें तो दस रुपये नब्बे पैसे पहला स्टॉप लॉस, दस रुपये दूसरा स्टॉप लॉस और तीसरा स्टॉप लॉस आठ रुपये तिहत्तर पैसे। स्टॉक के अगर ऑल टाइम हाई की बात करें तो दोस्तों एक सौ अट्ठारह रुपये का ऑल टाइम हाई है स्टॉक का। जी हाँ दोस्तों, पिचहत्तर परसेंट गिर गया है स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं Vodafone Idea के इंट्राडे चार्ट पर और कल के टारगेट्स पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स अपन Vodafone Idea के इंट्राडे चार्ट्स पर आ गए। आप देख सकते हैं बारह रुपए अस्सी पैसे पर दोस्तों स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। यहाँ पर पांच पैसे का डिफरेंस आ रहा है। ओवरऑल दोस्तों पूरे दिन भर आज एक तेजी में रहा स्टॉक, क्योंकि दोस्तों कल काफी तगड़ा आप कह सकते हैं कि इसमें प्रेशर देखने को मिला। लगभग 20% से भी ज्यादा का सर्किट इसमें लग गया था, 20% का सर्किट भी खुल गया था, लगभग 22% गिर गया था स्टॉक। पांच दिन में आप देख सकते हैं 15% की गिरावट लगभग सोलह रुपए तक स्टॉक गया और फिर अचानक से ऐसा सेलिंग आया गवर्नमेंट का, आप कह सकते हैं कि ऐलान हुआ कि इक्विटी की अपन कैश की जगह इक्विटी लेने वाले हैं, तो स्टॉक में भारी आप कह सकते हैं गिरावट देखी गई, लगभग ग्यारह रुपये अस्सी पैसे तक के लेवल्स भी देखे गए। और फिर दोस्तों आज के दिन एक अच्छा पुल बैक Vodafone idea के स्टॉक में देखा गया है। क्या दोस्तों ये पुल बैक को आपको प्ले करना चाहिए? I think so दोस्तों अब Vodafone idea में काफी ज्यादा गिरावट हो गई है, खबर भी आके निकल चुकी है। I think दोस्तों एवरेज करने का अच्छा मौका था कल के दिन, जिसने भी कल एवरेज किया होगा आज उसको अच्छा खासा गेन मिला होगा, आज 10% का उसको प्रॉफिट मिला होगा। अगर कल के इंट्राडे लेवल्स की बात करें तो दोस्तों कल तेरह रुपये पचास पैसे एक मेजर लेवल होने वाला है। कल दोस्तों डेफिनेटली तेरह रुपये पचास पैसे का लेवल ये छुएगा और I think so दोस्तों अगर तेरह रुपये पचास पैसे का लेवल छू के सप्रेस कर लेता है तो I think so दोस्तों इंट्राडे के अंदर चौदह रुपये तक के भी जगह बन सकती है। कल भी दोस्तों I think so Vodafone Idea के स्टॉक में तेजी होगी, जिस हिसाब से दोस्तों इसमें प्रेशर था I think so दोस्तों दो से तीन दिन तक और इसमें अच्छी तेजी बनेगी, फिर दोस्तों कंसोलिडेशन का पैटर्न बनेगा। तो दोस्तों अगर कल आप सीएमपी पर बाइंग करते हैं दोस्तों फर्स्ट टारगेट तेरह रुपये पचास पैसे का आपको देखने को मिलेगा और सेकंड टारगेट की अगर मैं बात करूं तो सेकंड टारगेट चौदह रुपये का देखने को मिलेगा। स्टॉप लॉस की अगर बात करें तो बारह रुपये चालीस पैसे का आपको इंट्राडे के अंदर स्टॉप लॉस लेके चलना है। काफी स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस है दोस्तों, लेकिन इंट्राडे में आपको कल चौदह रुपए तक के भी लेवल विजिबल हो सकते हैं। तो दोस्तों that's it for video. Overall अगर अपन बात करें Vodafone idea के स्टॉक में दोस्तों काफी ज्यादा ऊपरी लेवल्स पर आप कह सकते हैं गिरावट हुई है। फिर दोस्तों मैं पंद्रह रुपए तक के टारगेट Vodafone idea में एम कर रहा हूं। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों।